साथियों, हम सभी भारतिय इस साल अपनी आजादी के 75 वर्ष का पर्व मना रहे हैं, अम्रित महोसों मना रहे हैं, आजादी के 75 वर्ष में भारत अभूदपुर्व, इंक्लूजिवनेज और इससे प्रोसाइध होने वाली करोडो एस्पिरेशन्स का गबा बन रहा है। भारत आज अभूदपुर्व संभावना उसे भरा है। भारत एक मजबूत सरकार के नेतृत्व में, एक तीर सरकार के नेतृत्व में, एक निरनायच सरकार के नेतृत्व में, नए सपने भी देख रहा है, नए संकल्पे भी ले रहा है, और संकल्पों को सिद्धी में करने के लिए जी जान से जुटा हुआ भी है हमारी पॉलिसी स्पस्थ है और रिफॉर्म के लिए भरपूर कमिट्मेंट है पांच साल बात हमें कहां पहुतना है ये भी तय है और आने वाले पटीश साल के लिए जब देश आज़ादी की शताब्दी बनाएगा पटीश साल के बाद हमें कहां पहुतना है पटीश साल के लिए आत्म दिर्फरता का रोड मैप भी तयार है कि साथियों कि वो दिन चले गए साथियों वो दिन चले गए जब दुनिया में कुछ होता था तो हम रोना रोते थे भारत आज बैस्विक चुनोतियों का रोना रोने वाला देश नहीं है बलकि भारत आज आगे बढ़कर इन चुनोतियों का समाधान दे रहा है कोईलिशन पर डिजास्ट और रेजिलियंस फंड सीडी आर आई के माध्यम से हम पुरी दुनिया को आप दाओं से लड़ने में सक्षम बनाना चाहते हैं आज हम International Solar Alliance के जरिये दुनिया भर के देशों को एक मंच पन ला रहे हैं ताकि सस्ती और Environment Friendly Energy का लाब दुनिया को दे सकेंगे बन सन, बन वर्ड, बन ग्रीर ये सपना हमने दुनिया के सामने रखा इसके लाब भारत ने बीते आठ वर्ष में खुद अनुभव भी किये हैं भारत में Solar Power की Record Capacity तो बिल्ड हुई है ये दो धाई रुपे प्रती उनिट के हिसाब से उपलब्द है Green Hydrogen को लेकर भी जिस स्केल पर भारत काम कर रहा है जर्मनी जैसे मित्र देशों के साथ साजेदारी कर रहा है तो उसमें भी मानवता का ही हीथ है भारत में WHO Center for Traditional Medicine स्थापित होने से भारत दुनिया की प्राचिन चिकित सापधद्यों का Global Center भी बन रहा है साथियों योग की ताकत क्या है ये तो आप बलीभाती जानते है पूरी दुनिया को नाग पकड़वा दिया है भारत प्राचिन प्राचिन अपवाद्यों